दोस्तों ये जो Mac Mini M2 है, ये जो बेस वेरिएंट है दो सौ छप्पन जी बी और एट जी बी रैम के साथ आता है। ये जनवरी फरवरी 2023 में लॉन्च किया गया था, रिलीज किया गया था एप्पल की तरफ से। एक साल बाद 2024 में Mac Mini M2 को खरीदना वर्थ it रहेगा या M3 के लिए वेट करें, सारी कुछ इस वीडियो में मैं बताने वाला हूं। और अगर M3 पर आप वीडियोज़ नहीं देखे हैं कब रिलीज डेट है, तो आई बटन में मैं लिंक दे दूंगा, आप जाकर के चेकआउट कीजिए कि M3 कब आने वाली है। तो चलिए दोस्तों वीडियो को करते हैं बिना देर के हुए शुरू। दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं इसके पोर्ट्स के। दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं इसमें जो पोर्ट्स दिए गए हैं सारे कॉम्स के पोर्ट्स दिए गए हैं। ये जो है यहाँ से ऑन ऑफ आपका हो जाएगा बटन और यहाँ से आप इसमें पावर दे सकते हैं। और ये इथरनेट के लिए है, बहुत अच्छा काम करता है। मैं इसको इस्तेमाल कर रहा हूँ, दस महीने मुझे हो गए हैं इसको इस्तेमाल करते हुए। और इसका रिव्यू वीडियो भी मैंने डाल रखा है, जाकर के आप चेकआउट कर लीजिएगा, आई बटन में मिल जाएगा। और ये दोस्तों जो बटन है, ये जो टाइप सी का दो पोर्ट दिया गया है, ये थंडरबोल्ट जैसा कि आप देख रहे हैं, इसमें आप 4K display लगा सकते हैं, 4K monitor लगा सकते हैं। और ये HDMI है, इससे भी आप मॉनिटर कनेक्ट कर सकते हैं। और ये पीछे देख रहे हैं ये कूलिंग फैन के लिए दिया गया है और ये बहुत ठंडा करके रखता है। ये mac mini को आप लगातार दो, तीन, चार, पाँच, दस दिन भी इस्तेमाल कीजिएगा ना तो बिल्कुल ये हीट नहीं होगा, गर्म नहीं होगा। और यहाँ आप हेडफोन के लिए भी, म्यूजिक सुनने के लिए आप इसमें ईयरफोन लगा सकते हैं। थ्री पॉइंट फाइव एम एम का जैक भी दिया गया है। यहाँ तक कि दो पेन ड्राइव या पोर्ट्स लगाने के लिए, कीबोर्ड लगाने के लिए यूएसबी टाइप ए भी दिया गया है। तो कुल इतने पोर्ट्स दिए गए हैं। और पीछे जैसा कि आप देख रहे हैं mac mini लिखा हुआ है और इधर जो है स्पीकर लगा हुआ है, तो जब भी आप इसमें प्ले कीजिएगा तो एक हल्के हल्के साउंड भी आएगी। तो काम चलने पर है इसके स्पीकर। तो अब बात कर लेते हैं इसके कुछ स्पेक्स के। Mac mini M2 chip के साथ आता है जो कि eight core CPU, ten core GPU के साथ आता है। एट जीबी रैम और दो सौ छप्पन जीबी, यहाँ तक कि सोलह जीबी और पाँच सौ बारह जीबी का भी वेरिएंट अवेलेबल है। आपको जो पसंद है आप इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ M two Pro, M two Pro Ultra वगैरह भी अवेलेबल है, उसको भी आप चेकआउट कर सकते हैं। और दोस्तों 2024 में भी आप इसको आराम से ले सकते हैं। और इसमें जो प्रोडक्टिविटी का काम है वो बिल्कुल कमाल का आपको करके देगा। वीडियो एडिटिंग है, ऑडियो एडिटिंग है, लाइट गेमिंग, ये सब बिल्कुल कर सकते हैं। लॉन्ग टाइम अपडेट भी आपको इसमें देखने को मिल जाएगा। यहाँ तक कि इसका जो प्राइसेस है वो बहुत चीप रखा गया है एप्पल के तरफ से। सोचिए ये साठ हज़ार में लॉन्च किया गया है, अभी आपको पचास से पचपन हज़ार में इजीली देखने को मिल जाएगा। तो ये जो है वैल्यू फॉर मनी प्रोडक्ट है। और एप्पल का आप macbook नहीं खरीद पा रहे हैं तो आप कम बजट में macbook का फील आप ले सकते हैं। तो एप्पल की तरफ से जो macbook M2 Pro है उसके साथ मैंने इसका कंपैरिजन किया है, आई बटन में मैं लिंक दे दूंगा, आप देख लीजिएगा। इसका मतलब इतना कम प्राइसेस में आप वो सारे जो स्पेसिफिकेशंस है उसका आप मजा ले सकते हैं। और अगर वीडियो एडिटिंग की बात किया जाए तो इसमें कमाल का कर सकते हैं। फोर के थर्टी एफ पी एस।
तक का तो बिना लैग का चलता ही है। आप 60 एफपीएस पर भी कर सकते हैं, थोड़ा बहुत लैग करेगा, लेकिन 1080p का जो वीडियो एडिटिंग है और बिल्कुल कोई लैग वगैरह नहीं करता है। आप कोई भी कैमरा से वीडियो एडिटिंग कर लीजिए, कितना भी एफपीएस कर लीजिए, 1080p बिल्कुल फ्लॉलेसली और कमाल का सारे सॉफ्टवेयर वर्क कर सकते हैं। तो दोस्तों अब सवाल है कि इतने स्पेसिफिकेशन के साथ ही साथ दोस्तों क्या M3 के लिए वेट कर लेना चाहिए या इसे परचेज कर लेना चाहिए। तो दोस्तों मैं आपको साफ साफ बता दूं कि m3 mac mini जो आने वाला है उसकी डेट और उसकी प्राइसिंग स्पेसिफिकेशन एक बार आप जरूर देख लीजिएगा, जो मैंने वीडियो बनाया है। तो दोस्तों वो अभी आने में वक्त तो है ही, अगर आपको अभी ज़रूरी है कोई लैपटॉप या कोई कंप्यूटर का तो आप बिंदास इसको ले सकते हैं। 5 से 7 साल तक इसमें अपडेट्स आएंगे और एप्पल सपोर्ट करेगा और सारा कुछ अच्छे से काम करेगा। बस आप सोलह जीबी, अगर आपके पास बजट की कमी नहीं तो सोलह जीबी पाँच सौ बारह जीबी आराम से देखिए। तो सोलह जीबी अगर दो सौ छप्पन जीबी अवेलेबल है तो वो भी देख लीजिएगा। हालांकि ये जो वेरिएंट है मिलता नहीं है। तो दोस्तों फाइनल थॉट जो मेरा है 2024 में लेकर के, तो मैं इसको 2024 में भी यूज़ करने वाला हूं। और अगर m3 mac mini आती है तो उसको भी मैं इस चैनल पर रिव्यू या अनबॉक्सिंग करने का प्रयास करूंगा और इसका कंपैरिजन भी वीडियो बनाऊंगा। तब तक आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। वीडियो अच्छे लगते हैं एक लाइक जरूर कर दीजिएगा, इसके साथ ही साथ बेल आइकन भी बजा दीजिएगा। तो दोस्तों फाइनली मैं आपको बता दूं कि कम प्राइस में पचास हज़ार के रेंज में इतना अच्छा प्रोडक्ट आपको नहीं मिलेगा। आप इसे आराम से परचेज कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं देने वाला है। 10 महीना मैंने इसके साथ बिताया है और मेरा एक ही एकमात्र सिस्टम है जिस पर मैंने सारा काम, सारे वीडियो एडिटिंग जितने भी इस चैनल पर आप देख रहे हैं वो सब मैं इसी पर करता हूँ। बिल्कुल कमाल का परफॉर्मेंस देता है, सारे कुछ टॉप नॉच आपको मास्टरपीस एप्पल के तरफ से मिलता है। तो आप 2024 में भी आप इसको कंसीडर कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होने वाला है इस mac mini के साथ। दोस्तों ये थी आज की वीडियो, इन्फॉर्मेटिव लगी। खुश रहिए, मस्त रहिए, व्यस्त रहिए और दोस्तों मिलते हैं फिर किसी और इस तरह के कमाल के वीडियो में। तब तक के लिए बाय।